ज्योतिषाचार्य जी, कुछ दिनों के बाद शनि वक्री होने वाले हैं और माना जाता है कि जब शनि वक्री होते हैं तो राशियों पर प्रभाव नकारात्मक और सकारात्मक दोनों पड़ता है। किन राशियों के ऊपर नकारात्मक प्रभाव पड़ने वाला है और वह कैसे इससे बचे?
हर हर महादेव, जय बाबा वैद्यनाथ। शनि अपनी राशि में मार्गी और वक्री होकर के चलते हैं, तो 30 जून से <coughs> शनि वक्री होने जा रहे हैं। 30 जून से वक्री हो जाएंगे। वक्री होने से तीन राशि वालों को कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। तीन राशि वालों के लिए नकारात्मक प्रभाव शनि देगा। वो तीन राशि हैं मेष, तुला और कुंभ। ये तीन राशि वाले का समय अच्छा नहीं रहेगा जब तक शनि वक्री रहेंगे। तीन राशि वालों का आर्थिक नुकसान होगा, आर्थिक क्षति होगी, दुर्घटना का भी योग बन रहा है, धन हानि होगी एवं कार्य में बाधा उत्पन्न हो सकती है, परिवार में वाद विवाद हो सकते हैं। तो इससे बचने के लिए आप हनुमान जी की आराधना करें और हनुमान साठिका का पाठ करें, तो आपके घर में ऐसा वक्री का कुदृष्टि से आप बच सकते हैं।